यहाँ पे आ जाइए, अगर आप चाहो तो आप ये कुछ रूल्स देख सकते हो, मैंने लिख के रखे हुए हैं जो अभी तक हमने पढ़ाए हैं। Square number end with the digit zero one four five six nine at the unit place. सबसे पहले वाले वीडियो में बताया था कि अगर कोई number zero one four five six nine से एंड हो रहा था तो वो स्क्वायर नंबर है, लेकिन हर एक नंबर जो इन डिजिट से एंड हो रहा होता है जरूरी नहीं कि वो स्क्वायर नंबर है। जाके वीडियो देखिए, बताया है, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको क्या बताया था कि अगर कोई नंबर वन या नाइन से एंड होता है तो उसका स्क्वायर हमेशा किससे एंड होता है, वन से, ठीक। फिर मैंने आपको बताया था अगर कोई नंबर फोर या सिक्स से एंड होता है तो उसका जो स्क्वायर होता है वो हमेशा सिक्स से एंड होता है, ठीक। उसके बाद unit digit of square of any number will be the unit digit of square of last digit, ठीक है। ये मैंने आपको लास्ट वाली एक्टिविटी में रूल कराया था तो उसको मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, लास्ट वाली एक्टिविटी देख लीजिए। The square root of perfect square is always a natural number, ये मैंने आपको बताया। अगर कोई, आ, कोई, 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 कोई परफेक्ट स्क्वायर है तो उसका स्क्वायर रूट होगा नेचुरल नंबर, ठीक है। वो स्क्वायर रूट में हम आगे चल के पढ़ेंगे, उसको आप छोड़ दो भी वाली प्रॉपर्टी को भी, ठीक। अब देखो ये सारी बातें आज मैंने पढ़ाई है ट्राई दीस के लिए, ये आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। यही मैंने आपको बताया था, कुछ नया पढ़ाऊंगा। देखो the perfect square will end with even number of zeros, ठीक। मैंने आपको बताया कि कोई भी परफेक्ट स्क्वायर नंबर है अगर, तो उसके एंड में हमेशा इवन नंबर ऑफ जीरोस आते हैं, ठीक है। मैंने आपको बताया था, अभी दिखाया था, ठीक। Square of even number is always square, sorry <laughs> square of even, even number का स्क्वायर हमेशा इवन होगा, and square of odd number are always odd. तो ये टेबल आप याद कर सकते हो। ये क्या है बच्चों, ये प्रॉपर्टीज हैं किसकी, स्क्वायर नंबर की, ठीक है। ये प्रॉपर्टीज हैं, अभी आप स्क्वायर रूट वाली प्रॉपर्टी को मत देखो, ये वाली प्रॉपर्टी को, ठीक है, इसको आप छोड़ दो, ठीक है। उसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। जैसे कि एक 36 है, है ना, 36 का स्क्वायर रूट जो होता है, 36 का स्क्वायर रूट है ना, 36 परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, तो स्क्वायर रूट, स्क्वायर रूट क्या होगा, 6 होगा, ठीक है। आगे चल के पढ़ेंगे, टेंशन मत लो, ये एक नेचुरल नंबर होगा, बस इतना बता रहा है, छोड़ो। अब आ जाओ आप यहाँ पर, अब आएगा ये ट्राई दिस, अब आपसे सॉल्व हो जाएगा। कह रहा है कि the square of which of the following number would be odd and even, मतलब इनमें से किसके स्क्वायर इवन होंगे, किसके स्क्वायर ऑड होंगे। बस अब आप चेक कर लो बच्चों, एक बार बताओ, पार्ट वन देखो 727, ठीक। अब बताओ 727 का अगर आप स्क्वायर करोगे, ये कैसा नंबर है बताओ, 727 कैसा है, ऑड की इवन? ऑड है, ऑड है भाई, यस सर ऑड है, क्योंकि ऑड और इवन तो पहचान सकते हो कि टू से डिविजिबल नहीं होगा ना, इसके यूनिट प्लेस पे सेवन आ रहा है और सेवन, टू से डिविजिबल नहीं होता है। अगर इसके यूनिट प्लेस पे ऐसा नंबर आता जो टू से डिविजिबल हो जाता तो ये इवन हो जाता। अभी ये इवन नहीं है, ये क्या है, ऑड है। तो नंबर अगर ऑड है तो उसका स्क्वायर करने पर भी क्या आएगा, odd numbe आएगा। तो उसका स्क्वायर करने पर भी क्या आएगा बच्चों, odd numbe. अगर आपको भरोसा नहीं है तो आप साथ साथ चेक भी कर सकते हो। ये रहा कैलकुलेटर स्टूडेंट्स, ओके। और इसमें आप 727 का स्क्वायर कर लीजिए, 727 इंटू 727 यदि आप करोगे तो देखिए आंसर क्या आ रहा है, 528529। और ये जो आंसर आ रहा है आपका, हालांकि आपको आंसर करके नहीं दिखाना है, मैं आपको जस्ट बता रहा हूँ, ये जो आंसर आ रहा है इसके यूनिट प्लेस पे 9 आ रहा है, और 9 क्या है, एक ऑड है। अगर किसी नंबर के यूनिट प्लेस पे odd numbe आता है तो वो ये पूरा नंबर ऑड हो जाता है, तो ये तो ऑड हो गया, ठीक। तो इसका स्क्वायर क्या आएगा, ऑड आएगा, ठीक है। आप रूल क्या लिखोगे इसमें, रूल लिखोगे ये, इस ये वाला लास्ट वाला, square of odd number is always odd, ठीक। उसके बाद ये एक इवन नंबर है, ठीक, तो इसका स्क्वायर करोगे 158 के यूनिट प्लेस पे 8 आ रहा है, जो कि 8 क्या टू से डिविजिबल है। ठीक है? तो ये इसके यूनिट प्लेस पे इवन नंबर आ रहा है तो इसका स्क्वायर करने पर भी जो आंसर आएगा ना तो इसका मतलब ये इवन नंबर है। तो इवन नंबर का स्क्वायर करने पर जो आंसर आएगा इवन होगा। अगर आपको भरोसा नहीं है तो आप चेक कर सकते हो 158 इंटू वन ठीक है? कितना आ रहा है? 24946 ठीक है? जो कि एक इवन नंबर है, क्योंकि इसके यूनिट प्लेस पे क्या आ रहा है? 24964 इसके यूनिट प्लेस पे क्या आ रहा है? इवन नंबर आ रहा है, ठीक है? तो ये पूरा ही नंबर क्या बन जाएगा? इवन आ जाएगा, ठीक है? क्योंकि ये नंबर इवन था, इसका स्क्वायर भी क्या आ जाएगा? इवन नंबर, खत्म, ठीक? 269 तो स्टूडेंट्स आप देख सकते हो कि जो 269 है, ठीक, इसके यूनिट प्लेस पे क्या आ रहा है बच्चों? नाइन नाइन क्या है आपका? ऑड है, ओके स्टूडेंट्स, नाइन क्या है आपका? ऑड है, ठीक। तो ये पूरा ही नंबर क्या बन गया आपका? ऑड। तो अगर इसका स्क्वायर करोगे आप, ठीक है, इसके ऊपर अगर स्क्वायर लगाओगे ऐसे, तो जो भी आंसर आएगा, ठीक, वो क्या होगा? ऑड होगा। भरोसा नहीं है, देख लो, 269 इंटू टू ठीक है, कितना आ रहा है? Seven two three six one, okay. बस मैं आपको करके दिखाना, आपको एग्जाम में करके नहीं दिखाना है। Seven two three six one, okay students. तो इसके यूनिट प्लेस पे वन आ रहा है जो कि ऑड है, तो पूरा नंबर ही क्या हो जाएगा? ऑड, ठीक। तो क्योंकि ये नंबर ऑड था इसलिए इसका स्क्वायर क्या आ रहा है? odd number. तो इसमें आप लोग यही रूल लगाओगे, ये दोनों है ना, square of even number are even and square of odd number are always odd. अब देखो इसको 1980 कैसा नंबर है, सुन लो ध्यान से। अगर किसी नंबर के एंड में जीरो आता है, सुन लो, अगर किसी नंबर के एंड में जीरो आता है ना तो वो इवन होता है। यस सर, यस सर। जैसे कि ट्वेंटी इवन है, थर्टी इवन है, थ्री जीरो फोर ज़ीरो इवन है, बस एंड में अगर जीरो आ रहा है तो वो इवन है, तो यानी कि ये भी इवन है, 1980 भी क्या है? इवन है। और अगर ये इवन नंबर है तो इसका स्क्वायर भी क्या आएगा? इवन आएगा, ठीक। तो इसका स्क्वायर भी क्या आएगा? इवन आएगा। ये हो गया। अब देखो बच्चों, नेक्स्ट नेक्स्ट सवाल है आपका पार्ट टू, ठीक। पार्ट टू में आपको कह रहा है कि what will be the number of zeros in the square of the following number. अगर हम इसका स्क्वायर करें तो नंबर ऑफ जीरोस कितने आएंगे? अब आप चेक कर लो, यहाँ पे देखो 60 है, ठीक। तो अगर आप 60 का स्क्वायर करोगे तो कितने जीरोस मिलने चाहिए इसके एंड में, इसके स्क्वायर के एंड टू। यस, मैंने आपको बोला था किसी नंबर में जितने जीरोस हैं, कितने? वन, तो उसका डबल कर दो, वन का डबल क्या होता है? टू, तो यहाँ टू जीरोस आ जाएंगे। आप चेक भी कर सकते हो, सिक्सटी इंटू सिक्सटी करोगे तो आंसर कितना आएगा? सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स और वन टू जीरो। ये भरोसा नहीं तो कैलकुलेटर से कर लो, sixty into sixty thirty six hundred आ रहा है, चेक कर लीजिए, ठीक। तो जो आंसर आ रहा है उसमें कितने जीरोस हैं? जो आंसर आ रहा है स्टूडेंट्स उसमें टू जीरोस हैं, ठीक। कितने हैं जीरोस इसमें? टू जीरोस हैं। कितने जीरोस हैं? टू जीरोस हैं, ठीक, इसके एंड में मतलब स्क्वायर के। अब यहाँ देखो 400 है, तो 400 के एंड में कितने जीरोस हैं? टू, है ना। तो टू का डबल करो फोर, यानी कि इसके आंसर में कितने जीरोस आएंगे? फोर। इसके स्क्वायर करने पे फोर जीरोस आएंगे, मैं आपको दिखा भी सकता हूँ। यहाँ पे देख लो स्टूडेंट्स, 400, 400 का अगर आप स्क्वायर करोगे तो इसका मतलब होता है 400 हंड्रेड इंटू फोर हंड्रेड, यानी कि बच्चों फोर फोर जा होता है आपका 16 और one two three four, one two three four, ये लीजिए कितने zero, one two three four. भरोसा नहीं है कैलकुलेटर से चेक कर लीजिए, ठीक। 400, ठीक, 400 hundred into into ओहो भाई 400 इंटू फोर हंड्रेड ये लीजिए, ठीक? आ रहा है? फोर ज़ीरो फोर ज़ीरो आ रहा है लास्ट में, ठीक है ना? तो इस तरीके से हमने इस ट्राई को बच्चों सॉल्व किया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।